अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम आपको बताएंगे मटर पुलाव बनाने का तरीका। मटर पुलाव बनाने के लिए जो चीज़ें आपको चाहिए, आप चावल ले लें। मैंने यहाँ पे पाँच कप चावल लिए हैं। साथ में मटर, एक बाउल मैंने मटर का ले लिया है। ये अंदाजे से ही है कि आप कितने मटर डालना चाहते हैं। एक बाउल मैंने मटर का ले लिया। इसके अलावा हमें क्या चाहिए, एक प्याज, उसे बारीक चॉप कर लें। एक टमाटर ले लें, उसे ग्राइंड कर लें। मैंने यहाँ पे क्योंकि फ्रीज़ करके रखे होते हैं तो मैंने एक क्यूब टमाटर का ले लिया है। इसके अलावा हमें चाहिए होगा एक चम्मच हम काली मिर्च ऐड करेंगे। पाँच कप चावल हैं तो पाँच ही चम्मच नमक ऐड करेंगे। जितने आप कप चावल ले रहे हैं उतने ही नमक ऐड करें, कभी भी नमक कम नहीं होगा। इसके साथ हमें चाहिए ज़ीरा, तकरीबन थोड़ा सा हम एक चम्मच के करीब हम ज़ीरा ऐड करेंगे। और मसालों में जो हमें चाहिए सूखा धनिया थोड़ा सा ऐड कर देंगे। इसके अलावा हम यहाँ पे लेंगे साबुत गरम मसाला, इतना से करीब हम साबुत गरम मसाला लेंगे। दो कड़ी पत्ता ऐड करेंगे और इसके अलावा थोड़ी सी लौंग, ठीक है, लौंग और साबुत काली मिर्च इतनी ऐड कर देंगे। अब चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हम यहाँ पे दो चम्मच ऑयल डालेंगे। बस, और इसमें प्याज ऐड कर देंगे। फ्लेम थोड़ा सा ऊंचा कर लेते हैं। अब हम इसे ब्राउन होने तक पकाएंगे। अब हम इसे ब्राउन होने देंगे। प्याज ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। दो मिनट इसे मिक्स करेंगे और साथ ही हम अब मटर ऐड करेंगे ताकि मटर को भून लें और मटर अच्छी तरह से गल जाए। फिर मसाले ऐड करेंगे। टमाटर फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें मटर ऐड कर देंगे और थोड़ा सा भूनेंगे ताकि मटर अच्छी तरह से गल जाए। मीडियम फ्लेम ही रखें, उसी मीडियम फ्लेम पे मटरों को अच्छी तरह से गला लें।
मटर को मैंने तकरीबन तीन से चार मिनट भून लिया है। अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। थोड़ा सा सूखा धनिया ऐड कर रही हूँ मैं। दो कड़ी पत्ता डाले हैं। साबुत गरम मसाला थोड़ा सा और थोड़ा सा लौंग और काली मिर्च। साथ ही हम तकरीबन एक चम्मच ज़ीरा ऐड कर देंगे। साथ ही इसमें हम नमक ऐड करते हैं। पाँच कप चावल थे तो पाँच कप नमक ये, पाँच चम्मच नमक की ऐड करेंगे हम। दो, तीन, चार, पाँच। मिक्स कर लें। एक मिनट हम इसे तकरीबन भूनेंगे इस तरह से और फिर थोड़ा सा पानी डाल के हम इसे ढक के रख देंगे ताकि मटर अच्छी तरह से गल जाए। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। तकरीबन आधे से भी कम ग्लास मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया है। ये सिर्फ़ इसलिए ताकि मटर अच्छी तरह से गल जाए। आप इसको ढक्कन दे दें और फ्लेम बिल्कुल स्लो कर दें और पाँच मिनट तक इसे पकने दें। तकरीबन पाँच मिनट हो चुके हैं। मटर अच्छे से गल गए हैं। अब हम इसमें काली मिर्चें थोड़ी सी ऐड कर देते हैं, एक चम्मच। ये आपकी मर्ज़ी है, अगर आप काली मिर्चें नहीं डालना चाहते तो बेशक ना डालें। लेकिन टेस्ट के लिए जस्ट काली मिर्चें ऐड कर रही हूँ, क्योंकि और कोई मसाला हम ऐड नहीं करते। अब पाँच कप चावल थे तो उस हिसाब से हम डबल से थोड़ा सा कम, यानी हम आठ कप पानी ऐड करेंगे, ठीक है? पाँच कप चावल थे तो हम आठ कप पानी इसमें ऐड करेंगे। मैंने इसी कप से चावल नापे थे, इसी कप से हम पानी ऐड करेंगे। आठ कप पानी मैं ऐड करूँगी पाँच कप चावलों के लिए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। अब फ्लेम नीचे कर दें और इसे बॉयल होने दें। जैसे ये बॉयल होंगे, हम इसमें चावल ऐड कर देंगे। पानी बॉयल हो रहा है, अब हम इसमें चावल ऐड कर देंगे। चावल तकरीबन मैंने 20 मिनट भिगो के रखे थे। चावल ऐड कर दिए। अब इसे हल्का सा मिक्स करके बस छोड़ देते हैं। अब इसे पकने दें। इसका पानी जब सूख जाएगा तो फिर हम इसे दम लगा देते हैं। नमक आप इसमें चख भी सकते हैं। अगर नमक कम लगे तो फिर आप ज़्यादा डाल सकते हैं। और चावलों का पानी अब सूख चुका है, देख लें इतना पानी हो कि बस हम इसमें दम लगा लें। तो अब हम इससे दम लगा देते हैं। कोई भी भारी चीज़ इसके ऊपर रखते हैं, मैं तवा ही उल्टा करके रख दूँगी। और फ्लेम बिल्कुल आहिस्ता कर देंगे हम, बिल्कुल लो फ्लेम पे रख के इसे हम पंद्रह मिनट के लिए दम देंगे।
और पंद्रह मिनट हो चुके हैं, अब हम चावलों का दम खोलेंगे।
चावल बिल्कुल तैयार हो गए। अलग अलग खिला हुआ चावल है। अब हम इसे डिश आउट कर लेंगे।
हमारा पुलाव बिल्कुल रेडी है। हमने इसको डिश आउट कर लिया है और धनिया से हल्की सी मैंने इसकी गार्निशिंग भी कर दी है। हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि हमारी वीडियो कैसी लगी है और हमारे चैनल सब्सक्राइब करें। अगर आप इसके साथ चिकन कौरमा भी बनाना चाहते हैं तो चिकन कौरमा का लिंक हमारे नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अल्लाह हाफिज़।